Hello and welcome to UL classes. Students, आज की क्लास में हम Radiance part1 का दूसरा lesson Theboywholosthisappetite पढ़ने जा रहे हैं। आशा करते हैं कि स्टूडेंट्स आप इस लेसन को भी अच्छी तरह सुनेंगे और वर्ड्स, मीनिंग्स और प्रोनाउंसिएशन को भी अच्छी तरह ध्यान से सुनेंगे। तो चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। सबसे पहली लाइन है Theboywholosthisappetite. Lost ये लूज से बना है, L O S E, lose. Lose का माना है खोना, किसी चीज़ को खो देना या हार जाना। एपिटाइट, एपिटाइट का माना है बच्चों भूख, फितरी ख्वाहिश। Theboywholosthisappetite, लड़का जिसने अपनी भूख खो दी। ओके, चलिए अब वार्मर देखते हैं, वार्मर में क्या लिखा हुआ है। ओके, सबसे पहले रीडिंग करते हैं वार्मर को। What food do you find tasty? If you are told to sit at home and enjoy yourself tasty food without any activity, would you enjoy it? Give reasons. Okay, what food do you find tasty? किस प्रकार का भोजन डू यू फाइंड टेस्टी आपको स्वादिष्ट मालूम पड़ता है। फाइंड मतलब होता है बच्चों पता लगाना, पाना या फिर मालूम पड़ना। टेस्टी फूड अच्छा भोजन, स्वादिष्ट भोजन। What food do you find tasty, किस किस्म का भोजन या किस किस्म का खाना डू यू फाइंड टेस्टी तुमको स्वादिष्ट मालूम पड़ता है या आपको स्वादिष्ट मालूम पड़ता है। यहाँ कह रहे हैं कि if you are told to sit at home and enjoy yourself tasty food, अगर आपको कहा जाए सिट, सिट मतलब बैठना, if you are told to sit, अगर आपको कहा जाए बैठने को, एट होम घर पर, and enjoy yourself tasty food और स्वादिष्ट भोजन करने कहा जाए, विदाउट एनी एक्टिविटी बगैर किसी एक्टिविटी के। एक्टिविटी का माना होता है बच्चों चहल पहल, कार्यकलाप या फिर सरगर्मी। ओके, तो विदाउट एनी एक्टिविटी बगैर किसी चहल पहल के, वुड यू इंजॉय इट, क्या आप इसे इंजॉय करेंगे? गिव रीजंस, वजह बताइए। चलिए हम दोबारा देख लेते हैं। What food do you find tasty, किस प्रकार का भोजन आपको स्वादिष्ट मालूम पड़ता है। If you are told to sit at home, अगर आपको घर को घर पे बैठने कहा जाए, and enjoy yourself tasty food without any activity, और बगैर किसी चहल पहल के स्वादिष्ट भोजन एंजॉय करने को कहा जाए, वुड you enjoy it, क्या आप इसे एंजॉय करेंगे? गिव रीजंस, वजह बताइए। यानी अगर आप बैठे रहें घर पे, कुछ काम उम ना करें, कोई भी एक्टिविटी ना हो और आपको स्वादिष्ट भोजन एंजॉय करने का है, तो क्या आप उस वक्त एंजॉय करेंगे या नहीं, वो आपको बताना है। चलिए अब हम रीडिंग करते हैं और कहानी से समझते हैं कि ये सबक है क्या। तो चलिए सबसे पहले थोड़ी रीडिंग कर लेते हैं, फिर उसका हम हिंदी अनुवाद भी करेंगे। ओके स्टूडेंट, चलिए देखते हैं। Sham was a rich young man when his father passed away early. He became the owner of all his father had. He now started living a luxurious life. He ate rich food and lay in bed all day. As a result, he did not find any food tasty. चलिए अब अनुवाद भी करेंगे हम। देखिए अनुवाद देख लीजिए। Sham was a rich young man. Rich का माना है बच्चों अमीर, यंग युवा, मैन आदमी। Sham was a rich young man. Sham Sham एक अमीर युवा आदमी था। When his father passed away early. Early का माना है बच्चों पहले ये जल्दी, अवे दूर, अवे दूर, at a particular distance from a place, एक स्थान से विशेष दूरी। जैसे हम कहते हैं गो अवे, दूर चले जाओ। पास, पास का माना है बच्चों आ, आगे बढ़ना, पास करना, गुजरना। ओके, फादर आप जानते हैं पिता। पास्ड अवे, ये दोनों वर्ड मिला के होता है। पास अवे का माना है मर जाना, निधन हो जाना, गुजर जाना। When his father passed away early, जब उनके पिता का जल्दी निधन हो गया। Okay, he became the owner of all his father had. Became मतलब बनना, ऑनर मालिक, of all his father had, जो उनके पिता के पास थी उन सब की। He became the owner of all of all his father had, वो अपने पिता की सारी चीज़ों का मालिक बन गया। He now started living luxurious life. Start मतलब शुरू करना, लिविंग रहना, लग्जूरियस का माना है शान शौकत, very comfortable and expensive life luxurious कहते हैं। शान शौकत वाला जीवन या शान शौकत वाली ज़िंदगी। He now started living a luxurious life, वो शान शौकत वाली ज़िंदगी गुजरने लगा या फिर शान शौकत वाला जीवन बिताने लगा, राइट।
He ate rich food and lay in bed all day. Rich food का माना है अमीर खाना, ऐसा नहीं होगा। rich food का माना होगा बढ़िया खाना, स्वादिष्ट भोजन। ले का माना होता है बच्चों सोना, ले का माना सोना, हम्म, या लेटना या बिछाना। हम्म, और उसके बाद बेड जानते हैं बिस्तर, ऑल डे सारा दिन। ही एट rich food, वो बढ़िया खाना खाता, एंड ले इन बेड और बिस्तर पर लेट, लेट जाता, ऑल डे सारा दिन। मतलब यह है he ate rich food and lay in bed all day, वो अच्छा खाना खाता या बढ़िया खाना खाता, स्वादिष्ट भोजन, आ, खाता और बिस्तर पर सारा दिन लेटे रहता। एज अ रिजल्ट, रिजल्ट का माना है परिणाम या नतीजा। एज अ रिजल्ट नतीजे के तौर पर या परिणाम के तौर पर, he did not find any food tasty, उन्हें कोई भी खाना, एनी फूड कोई भी खाना, फाइंड मतलब पाना या फिर मालूम पड़ना, मालूम नहीं पड़ता था टेस्टी जायकेदार या फिर स्वादिष्ट। He did not find any food tasty, उन्हें कोई भी खाना, अ, टेस्टी या स्वादिष्ट मालूम नहीं पड़ता था। चलिए आगे देखिए अनुवाद। सबसे पहले इस चार पांच लाइन की भी हम रीडिंग करेंगे, उसके बाद फिर इसका भी अनुवाद करेंगे ताकि आपको पढ़ने में आसानी हो। Months passed, one day in spite of laziness he agreed to take part in a hunt. He was not used to riding fast, so he found himself lagging behind other friends. He got lost and wandered. Okay, नीचे देखिए, wandered away in the woods. 6 to 7 hours passed with him roaming around like this. He felt tired and hungry. Okay, months passed, महीने गुजर गए। पास्ड पास होना, गुजरना। मंथ्स पास्ड महीने गुजर गए या महीने बीत गए। वन डे एक दिन। इंस्पायर्ड का माना बावजूद, इंस्पायर्ड ऑफ के बावजूद। लेजीनेस, लेजीनेस का माना है सुस्ती, नाउन है। जैसे लेजी का माना आलसी या सुस्त होता है, उसी तरह लेजीनेस सुस्ती। इंस्पायर्ड ऑफ लेजीनेस सुस्ती के बावजूद, ही अग्रीड, अग्री का माना है बच्चों तैयार होना, ओके, या सहमत होना, राइट। अटैक का माना आप जानते ही हैं, अ, लेना या पकड़ना, पार्ट हिस्सा। और हंट का माना है बच्चों शिकार करना। हंट का माना है शिकार करना या फिर शिकार। He agreed to take up in a hunt, वो तैयार हुए या सहमत हुए टू टेक टेक पार्ट, हिस्सा लेने के लिए। टेक पार्ट मतलब हिस्सा लेना, टेक पार्ट हिस्सा लेने के लिए, इन अ हंट एक शिकार में। He agreed to take part in a hunt, वो एक शिकार में हिस्सा लेने के लिए तैयार हुए। He was not used to riding fast, so he found himself lagging behind other friends. Riding fast, riding का माना सवारी, राइडिंग फास्ट तेज सवारी। He was not used, वह इस्तेमाल नहीं किया गया था, राइडिंग फास्ट तेज सवारी के लिए। क्या मतलब होगा? He was not used riding fast, वो तेज़ सवारी के लिए नहीं यूज़ किया गया था, मतलब ये है उन्हें तेज़ सवारी की आदत नहीं थी। So he found himself lagging behind other friends. Okay, lag का माना है पीछे छूट जाना, लेगिंग, लेगिंग का माना होगा, इसका माना भी पीछे छूट जाना, टू फॉल बिहाइंड अदर्स, किसी दूसरे के पीछे छूट जाना, बिहाइंड अदर फ्रेंड्स अपने दूसरे दोस्तों के पीछे। सो ही फाउंड हिमसेल्फ, इसीलिए उसने अपने आप को पाया बिछड़ा हुआ, बिहाइंड अदर फ्रेंड्स अपने दूसरे दोस्तों से, यानी वो अपने दूसरे दोस्तों से बिछड़ गया। ओके, चलिए अब आगे देखिए। ही गॉट लॉस्ट, वो भटक गया या वो खो गया, एंड ऑन्डर्ड, ऑन्डर का माना होता है बच्चों इधर उधर घूमना। ओके, ऑन्डर का माना इधर उधर घूमना या भटकना। हम्म, तो ही ऑन्डर्ड, वो क्या हो गया, भटक गया। आगे देखिए, अवे नीचे है, away in the woods. Wood का माना होता है बेसिकली बच्चों लकड़ी, लेकिन कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जिनमें अगर आप यस लगेंगे लगाएंगे तो उसके माने में चेंजिंग आएंगे। तो वुड्स, वुड्स का माना होता है जंगल। तो क्या होगा, ही गॉट लॉस्ट, वो खो गया, and wandered away in the woods, और जंगलात में भटकने लगा। ओके, आगे देखिए, six to seven hours passed within him roaming. Roaming का माना है आवारगी। Around like this, six to seven hours passed with him roaming around like this, इसी तरह छः से सात, सात घंटे आवारगी में गुजर गया। इसी तरह छः से सात घंटे उनके आवारगी में गुजर गया, घूमने फिरने में। आगे देखिए, he felt tired and hungry.
फील से है felt. He felt tired and hungry. Tired का माना होता है थका हुआ, और टायर्ड का माना है थका हुआ, और हंग्री का माना होता है बच्चों भूखा। ओके, चलिए देखिए, He felt tired and hungry, उसने अपने आप को, ये मतलब ये है कि he felt tired and hungry, वो भूखा और थका हुआ महसूस किया। जब सात से छः से सात घंटे जो है आवारगी की तरह घुमा फिरा, तो उसने जो है अपने आप को भूखा प्यासा और थका हुआ महसूस किया। He felt tired and hungry, वो थका हुआ और भूखा महसूस किया। चलिए आगे देखिए क्या है, आगे वाली लाइन में है, Suddenly he saw a peasant's hut and ride up to it and asked for a little food. I am a poor man, I have only roti and dal, sir, said the peasant. But you are most welcome to have this. कह रहे हैं, कह रहे हैं कि सडनली, सडनली का माना होता है बच्चों अचानक। Saw S double E C, see का माना देखना, पेजेंट किसान, हटमन का माना होता है झोपड़ी। सडनली अचानक ही सॉ अ पेजेंट्स हट, एक किसान की झोपड़ी देखा। ही राइड अप, राइड का माना है सोना, R I D E ride, ride मतलब सवार करना, हम्म, तो उसी का पास्ट टेंस है। He ride up to it, तो वो क्या हुआ, आ, सवार होकर यहाँ आया, कहाँ, झोपड़ी पर। And asked for a little food, और थोड़ा सा भोजन मांगा। आस्क मतलब मांगना, पूछना, लिटिल फूड थोड़ा सा भोजन। ओके बच्चों, उसके बाद किसान ने क्या कहा सुनिए। उसने कहा कि I am a poor man, मैं गरीब आदमी हूँ। I have only roti and dal, मेरे पास सिर्फ रोटी और दाल है। सेड द पेजेंट, किसान ने कहा। But you are most welcome to have these, लेकिन आपका बहुत बहुत स्वागत है इन सब खानों में। ओके, चलिए आगे देखते हैं क्या लिखा हुआ है। चलिए इस जितनी लाइन से इसकी सबसे पहले हम रीडिंग कर लेते हैं, उसके बाद फिर इसका हिंदी अनुवाद भी करेंगे। देखिए, the young man was very hungry and he really loved the food. He liked it more than all the rich food he had been eating earlier. He thanked the peasant who also gave him directions back to his home. He got back to return home and rested. He went back and to his rich food and lazy ways. The food was again tasteless. He wondered why the simple dal roti tasted so nice.
चलिए अब अनुवाद भी देख लीजिए। The young man was very hungry. Young man युवा आदमी। The young man was very hungry, युवा आदमी बहुत ही भूखा था। And really loved the food, और उसने वास्तव में या वाकई भोजन को पसंद किया। ही लाइक्ड इट, उसने पसंद किया इसको, यानी जो भोजन दिया था उसको, more than all the rich food, तमाम स्वादिष्ट खानों से ज़्यादा जो वो खा रहे थे वो तमाम खानों से ज़्यादा इसे पसंद किया। ही हैड बीन, आगे कह रहे हैं वही बात, he had been eating earlier, earlier का माना पहले, जो इससे पहले खाए थे वो। He had been eating earlier, जो ये इससे पहले खा रहे होते थे उन सबसे ज़्यादा जो है उसने इस किसान की दाल रोटी को पसंद किया। He liked it more than all the rich food, उसने इसको तमाम स्वादिष्ट खानों से ज़्यादा पसंद किया। He had been eating earlier, जो वो पहले खाते थे। ही थैंक्ड द पेजेंट, उसने किसान का शुक्रिया अदा किया। Who also gave him directions, जिसने उसे जो है दिया डायरेक्शन, डायरेक्शंस रास्ता, बैक टू हिम, घर वापस आने की। Who also give him directions back him, उसने उन्हें घर वापस लौटने की रास्ता बताया। He got back to return home, वो घर वापस लौटा। रिटर्न का माना होता है वापस लौटना, होम घर, एंड रेस्टेड और आराम किया, रेस्ट आराम, आराम करना। He got back to return home, वो घर वापस लौटा, एंड रेस्टेड और आराम किया। He went back, went back मतलब वापस लौटना। He went back to his rich food, और फिर जो है देन जो है वो क्या किया, he went back to his rich food, फिर वो जो है क्या किया, अपने स्वादिष्ट भोजन में लौट आया। एंड लेजी वेज और आलसी तरीकों में। कहने का मतलब यह है कि he went back to his rich food, वो अपने स्वादिष्ट भोजन में एंड लेजी वेज और आलसी तरीकों में वापस आया। The food was again tasteless, tasteless का माना बदमज़ा, जो स्वादिष्ट ना हो। The food was again tasteless, खाना जो है, भोजन जो है फिर से टेस्टलेस था, बेस्वाद था, बदमज़ा था, बेजायका वाला था। ही ऑन्डर्ड, ऑन्डर का माना होता है बच्चों to thought deeply of something, गंभीरता से सोचना। ओके, या फिर हैरान होकर रह जाना। तो ही वंडर्ड, वो हैरान होकर रह गया, why the simple dal roti tasted so nice. क्यों सादी, सिंपल मतलब सादा, तो simple dal roti, why the simple dal roti, क्यों सिंपल दाल रोटी टेस्टेड सो नाइस, इतनी ज़्यादा मज़ेदार थी, इतनी ज़्यादा स्वादिष्ट थी। उसने जो है हैरान होकर रह गया। तो हैरान होने की कोई बात नहीं है बच्चों, क्योंकि जब आपके पास कोई एक्टिविटी होगी, आप काम करेंगे, थकेंगे, तभी आपको भूख लगेगी, फिर खाना आपको वही खाना क्या लगेगा, मज़ेदार लगेगा। इसीलिए हमें क्या करना चाहिए, एक्सरसाइज वगैरह करनी चाहिए, काम करना चाहिए। इस सबक से हमें यही सबक मिलता है कि बैठे नहीं रहना चाहिए। ओके स्टूडेंट्स, तो चलिए आज की क्लास हम यहीं से समाप्त कर रहे हैं। अगर आपको हमारी क्लासेस जो UL Classes के थ्रू यूट्यूब पे आ रही है अगर अच्छी लगती है तो आप खुद बार-बार सबसे पहले सुनिए और वर्ड्स के एक एक, कहने का मतलब है एक एक वर्ड के मीनिंग को आप सबसे पहले कॉपी में लिखिए और बार-बार वीडियो को जो है सुनिए। और अगर बहुत ज़्यादा अच्छा लगे और ख़ुद को समझ में आए तो अपने दोस्तों को भी शेयर कर दिया कीजिए। Okay, thank you so much. जय हिंद।